आजकल बैंगन भिंडी का भाव देखा है? काम वली बाई की जबान की तरह बढ़ता ही चला जा रहा है। कुछ दिनों बाद सूंगने को भी नहीं मिलेगी। सोने से भी ज्यादा कीमती हो गई ये सबजियां। सोचती हो तेरी शादी में सोने की जगर सबजियां मा, हजान पार मैंने आपसे कहा है, शादी की बात करके बोर मत करो। हाँ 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 बोर तो लगीगी ना, बड़े होने की बात मा को पूछता कौन है। मा, आपको इस वर्क गड़े मुर्दे उखारना जरूरी है क्या। खुशी-खुशी जाओ ना, मेरा मुर्ट क्यों खराब करी हूँ। चिकी की शादी हो गए, मिकी की शादी हो गए, सविता के घर में तो नाती-पोती भी खेलने लगे। तेरी शादी का सपना देखकर मैने गुणा कर दिया। जिंदिगे पर बिनाशादी के तुझे घर में बिठा के रखना है। मा आप चाहे कुछ भी बोलो, मैं अपने इरादा नहीं बदलने वाली तू क्यों इरादा बदलेगी, मत बदल, पाजु वाले ललन के लली को देख मा तर तीन दिन छोटी है, उसकी पिछले मेने शादी हुई और पती के साथ वाशिंग मशिन चली गई मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है मेरे लिए दोनों एक जैसी ही है मेरे नसीब में तो वाशिंग मशिन नहीं लिखी है चब से टैब बुक पे उसकी 32 सी निकाली वी फोटो देखिए आग लग गई मुझ में अंगुठा चाप घर से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई वाशिंग्टन टैब बुक पे फोटो देखो उसकी मा, शादी करके फॉरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी फिच्चेज अपलोड करना ये कोई महान काम नहीं हो के इसके बदले अपने करियर पर फोकस करना और कुछ अचीव करना ये महान काम है हाँ हाँ, दुनिया में तुमी तो एक महान बच्ची हो अगर तुम पढ़ोगी नहीं तो दुनिया में उथल पुथल हो जाएगी और मेरी इच्छा तो तुमारे लिए कुछ है ही नहीं मा, कोई के मेंड़क हो क्या घूम फिर कर एक ही बात पर आजाते हो शादी, शादी, शादी भाई साब, आपकी शादी हो गई है? मेरी बात एकदम ध्यान से सुन, उमर निकल गई तो कोई नहीं पूछेगा मैं शादी वले ब्रोकर से बात करती हूँ, अच्छे-चे लड़के उसके पास, देशी है, विदेशी है, सब तरह के हैं मा, मैं जब से बैठी हो तब से आप शादी की रट लगा रहे हूँ, अगर आपने एक बार भी और शादी का नाम लिया ना, तो मैं इस ओर्टो से कूट कर भाग जाऊंगी कूच जा बेटा, कूच जा, रोक कौन रहा है तुझे, तु कूच जाएगी न तो जञजटी खतम अच्छा बताओ, आप धोकला खाएंगी क्या? नहीं, सोड़ा जैदा होता है, तू टॉपिक क्यो चेंज कर रही है? आपकी बस रास्ते में कहीं रुकेगी नहीं, आपको जो खाना अभी खालो वर न भूके रह जाओगे मेरी फिकर छोड़ो और अपनी शादी कर ले पापा से कहना चाय में चीनी कम पत्ती ज्यादा डाले, कम से कम उससे आपका दिमाग तो चलेगा उनकी तो बात भी मत कर, उनकी वज़े से आज ये दिन देखना पड़ रहा है मैंने कई बार उन सिखा कि मुझे एक बेटा चाहिए, लेकिन उन्होंने हमेशा माना कर दिया, सिर्फ तेरे लिए मा, मैं कई बार ये बात सुन चुकी हूँ, आप प्लीज मुझे बोर मत कीजिए, वैसे भी शादी के लिए पूरी जिन्दगी पड़ी है और नहीं तो क्या? मान लो न, कि मेरी शादी हो गई है रच्चू, ये खुश खबरी तुने मुझे पहली क्यों नहीं दी, तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए मा, सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखना बंद करो, बिना ड्रामा के आपके जिन्दगी नहीं चलती क्या अरे, रे, रे, बस निकल गए तेरी शादी के चक्कर में अरे, बस नहीं चूटी है, मादा घंट पहले पहुच गए है अंटी जी, पैसे अर्चू, इसके मुँपे पैसे मार दे, भौत बोलता है अरे, मा, पहले समान तो उतारने दो चेक कर ले, सब कुछ ले लिया ना, ठीक से अरे, मा, सिर्फ दो ही बैग है, कितना हुआ भीया? हुए तो सत्तर है, लेकिन सौ दे दीजी सौ रुपे क्यो दू? लगज भी तो रखा हुआ था, और यहां से खाली वापस जाना पड़ेगा बैग सर पर उठा कर लाया है क्या? तीस रुपे मांग रहे हैं, दहेज थोड़ी मांग रहे हैं ज्योंदा बोलाना तो चमाट पारोगी अरे रची शोड़ना, चेटको लोगो की मूह नहीं लगते अकाउंट चेक कर, तेरे अकाउंट में 70 रुपीज आ गया न, तो निकल अंटी जी सुनिए, आपकी बेटी से हम कभी शादी नहीं करेंगे वो आपकी नहीं सुनती हमारी क्या सुनेगी रास्तानाप हाँ हाँ जा रहे हैं तीस रुपे के लिए उससे जगडा करना ज़रूरी था क्या पैसे पेड़ पे उखते हैं क्या हाई दिव्या हाई जब सब के घर जाने का टाइम हो गया तब तू आ रही है कोई चाने वाला मिल गया था क्या वो सब छोड़ कुछ खिला दे भुख से जान जारी है मॉम को छोड़ने गई थी कुछ खाया नहीं ये क्या है अफकोर्स तेरी शादी का कार्ट तो नहीं होगा पड़तो से ही अब तू मच शुरू हो जा पाथी नाइट अच्छा अनुवल पाथी है मैं तो उसन घर पर सूँगी मैडम, बॉस आपको बुला रहा है अर्जन काम है हलो सर, सुन्दर बोल रहा हूँ सियो के ओफिस है सर, आपका काम खतम कर दिया है और रिटरंस तो फाइल नहीं किया ना? हाँ सर, रिटरंस भी फाइल कर दिया मंतरी जी को 10 करोड का गिफ्ट मिला था उसका क्या हुआ? मैं तो भूली गया सर, कल सुबह तक कर दूँगा सर कल सुबह नहीं, आज करो मंतरी जी नाराज है अगर इंकम टेक्स की रेड़ पढ़ गई झाल इंकम टेक्स की राज़ वाराज है मैं डोड़ खात्स, जी पात्स, डाज़ पहुआ। मैं जी और म्या सरोकिते दिया राख नहीं, जी राज़, एलाण मैं सुबह तक्ड़़ आए कर दो कर दो कर दो हाँ कर दो साइब, एक मिनट हूँ, हाँ, तमारा कुरियर है, हूँ, स्वारी हूँ, प्रैक्टिस करोगे, ये, पापा आ गए, कार्थिक, ए, पापा, कैसा है मेरा बेटा, तो आज स्कूल में क्या किया, आज में मुर्गा बना सा पापा, फिर मुर्गा बने, कितने अंडे दिये तुमने, मुर्गा अंडा नहीं देता पापा, अरे वा, स्मार्ट हो गयो, मुर्गी देती है, अचला, खाना लगा दो, पाद मस्ती करने लगे ओ, आज कल, आप कही बेटा हूँ, कार्तिक, ये सब छोड़ो और पहले खाना खालो, ना, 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 कार्तिक के लिए एक अच्छा सा डे केर मिल गया है, अगले हपते से भेज सकते हैं, तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती है क्या, उसे वह नहीं डालेंगे, इसे डे केर में भेजने से आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है, मैं कब तक ऐसे काम छोड़कर घर में बैठी रहूंगी, घर में पैसे की कोई कमी है क्या, मैं कमा तो रहा हूँ, कार्तिक के प तो शादी क्योंकि बच्चा क्यों पैदा किया हां तुमने कहा था ना कुछ सालों के बाद काम कर लेना ए कार्थिक ये तुम्हारा फ्रेंड है ना इसका ना वह अपने ममी बापा के साथ घूमने गया है उसने फेस्बुक पर फोटो डाले है अच्छे है ना बहुत वादिय अचला अचला दर्माजा खोलो लीज दर्माजा खोलो अचला ना आप में तम करकर रख दिया है इसमें रोज की चीक चीक कि तर्म गया है कर दो कर दो कर दो कर दो सुना है वहाँ बारिश होने से मौसम काफी ठंडा हो गया है किस पर बिजलिया गिरा रही है खूब मज़े कर रही है हाँ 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 क्यों नहीं तेरा बॉइफ्रेंड जो है यहाँ पर उसके साथ फुल मस्ती हो रही है उसने तुझे बताया नहीं चल जूटी अच्छा राइम रिपोर्टिंग कैसे करता होगा तो तु उसे प्रपोस कर दे कोई फादा नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाते करती है अच्छा सून काबर्ड में एक रेट कलगा टॉप है वो बहुत लगी है आज ऑफिस वही बेंग कर जारा तेरी लोट्री लग जाएगी कैसे मुझ पर भरोसा है मेरी बात मानेगी तो शादी भी हो जाएगी और बच्चे भी अलो रचना क्या हुआ चुक्की हो गई असल मैं अभी सबने बच्चों के नाम सोचने लगी थी अरे वाद तो तो मुझ से भी स्यादा फास्ट है तू सच में बहुत चालू है अच्छों रेट्टो पेड़ बात मुझ से लाँ बाई झालू माल. झालू ऑास्ट कहाँ बाई साब बाई साब आपने नंबर नोट किये यह लो एपने इस पर आपने स्टव को संक्षेड़ा अए वार रशना महरानिया जल्दी कैसे आगी आगए आज कोई फैंसी रस कॉंपटिशन है का अच्छा नहीं लग रहा अच्छा नहीं लग रहा इडियत्स हेलो हेलो, बुलिए जल्दी से यवाला नंबर नोट करो जी हाँ, बुलिए TS21 CD CD 7785 7785 लिख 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 लोगे अपको अड्रेस कब तक चाहिए जितनी जल्दी हो सके मैडम मैश थोड़ा बीजी हूँ जैसे ही मौका मिलेगा, मैं आपको एड्रेस सेंड करता हूँ ठीक है, फोन रखता हूँ बाइ ओके बाइ हाई बुजी हो हे हाई नहीं नहीं आओ न कुर्सी खाली अप और बताओ तुम्हारा काम कैसा चल रहा है चल नहीं रहा रहें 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 वही चोरी चकारी मर्डर वैसे भी क्राइम में नया क्या होता है अरे हाँ याद आया तुम्हें मेरे आर्टिकल्स में से कुछ मिला की नहीं I mean Of course मैंने तुम्हारे सारे के सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं जैसे आधी खोपड़ी लटकती लाश और इनसे मुझे काफी मदत मिली है क्या बात है सोचा नहीं था किसी लड़की को इन आर्टिकल्स में इंट्रेस्ट होगा आधित्या Actually मुझे तुमसे एक फेवर भी चाहिए था अच्छा बताओ क्या है पिछले कई दिनों से आर्केपुरम फ्लाइवर पर काफी आक्सिडेंस हो रहे हैं अगर मैं तुम्हें एक दो दिन में दूंगा तो चलेगा ना चलेगा चीक है ओके मिलते हैं चीक है बाई रचना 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 अरे रुको क्या हुआ देखो तुम्हारे लिए क्या लाएं तुम्हारा फोन तुम बूल गई थे अंदर आहां रिली सॉरी यार कहीं भी रखने से बूल जाती हूँ बादाम खाया गरूँ तुम्हें तकलीफ हुई अच्छा फ्री हो तो कॉफी पीने चले यां मैं चलता पर मुझे आर्टिकल पूरा करना आहां आहां आपकोर्स आपकोर्स यार काम पहले है सॉरी या इससे हो क्या क्या है सर कॉफी थैंक्स यह रही तुम्हारी कॉफी थैंक्यू तो तुम वडोद्रा से हो ना नहीं मैं मुंबई से हूँ अभी जस्ट शिक्स मुंस पहले शिफ्ट हुई हूँ अच्छा बच्चा कॉन से स्कूल जाता है वाट रेली क्या मैं तुम्हें सच में एक शादी शुदा औरत जैसे दिखती हूँ नहीं नहीं तुम संसकारी लगे इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी तो मैं समझ रही हूँ तुम यह जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं तू बस अच्छा तुम्हारा तीसरा बच्चा किस क्लास में पढ़ता है मैं तुम्हें शकल से तीन बच्चों का बाप दिखता हूँ क्या और क्या क्या है कुछ भी वैसे फैमिली शुरू करना तो चाहता हूँ पर वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ पर जो नहीं खाता है वो जिंदिगी भर बच्टाता है एक पसंद आय थी पर वो किसी और के निकली क्या करें तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं इंट्रेस्टिंग तो बताओ तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी मुह से बद्बू आती थी क्या मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं अच्छा क्या अगर ऐसी बात है तो मैं उसे जरूर प्रपोस्ट करूंगी मेरे एडिटर का मेसेज है मुझे बहुत सारा काम है बाद में मिलें क्या हाँ हाँ कोई बाद नहीं रचना जरा सुनो मेरे एडिटर ने मुझे एक मूवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे तो मैं उसे ले जा सकता हूं तुम क्राइम देपार्टमेंट में हो ना तो तुम्हारा मुवी रिव्यू से क्या लेना देना वो एक क्राइम मुवी है अच्छा तो अगर मैं ये कहूं कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूं तो आइम शूर तुम्हें कोई अधराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं ओके बाई ये लड़की तो बहुत फास्ट है उचसे भी दो कदम आ गया है तुम्हारा ड्रस वाके लगी है हलो डिटेल्स लिखिए नाम सुंदर गाड़ी मोटर साइकल और उनका फ्लाट नमर है बताओ टाइम क्या हूआ है साड़ा ग्यार मेडम सुंदर का फ्लाट कहां पर है है पहले सीधा जाने का पछी गाड़न आएगा फिर खाने वाले आथ की तरफ मोड़ जाओ है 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 य project है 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 कर दो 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 कर हादेत्या, नेक्स्ट टेलगु नहीं हिंदी मूवी देखेंगे, कम से कम सब्टाइटल नहीं देखना पड़ेगा सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चली गई अगर मेरे पस्तक्या होता तो मैं वहीं सो जाती, इससे कहीं ज्यादा अच्छी हॉरर फिल्म्स होती है लगता है तुम्हें हॉरर फिल्म्स बहुत पसंद है अपकॉर्स पसंद है, तुम्हें नहीं पसंद पता नहीं पता नहीं, इससे क्या मतलब? मतलब मुवीज में जो दिखाते हैं वो भूत, पिशाच, आत्माएं अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं मेरे हिसाब से तो होती है जैसे दिन होता है तो रात होती है जैसे अच्छाई होती है तो बुराई भी होती है उसी तरह positive energy के साथ साथ negative energy भी होती है जिसे हम भूत, आत्मा या पिशाच के नाम से जानते हैं अब journalist ने कहा आये तो कोई ना कोई सचा है तो जरूर होगी इसमें इसका मतलब तुम्हें भी इन बातों में थोड़ा बहुत विश्वास है नहीं मतलब ना ही मैं कहता हूँ कि नहीं है और ना ही मैं believe करता हूँ आदित्य उधर देखो कहां देखो वाइट साडी में एक औरत उसके बाल खुले हुए है उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है वो सामने से आ रही है आदित्य तुम भी बाकी लड़कों की तरह चांस मारे हो ना क्या मतलब लड़की को पीछे बिठाया नहीं कि ब्रेक बाढ़ना शुरू तकि लड़की और करीब आजा है वो हलो बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है और वैसे भी ये बाइक मेरे भाई की है विरासत में मेरी है क्या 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 मुवी के लिए थांक्स I had a really boring time अच्छा मुझे एक बात पूछनी थी आज तुम्हारा बर्दे है कि अब क्या करूँ मैर्यों प्रीशा ही ऐसा है क्राइम रिपोर्टर जो हूँ इसका मतलब तुम दूसरों को भी तारते रहते हो हां नजरें सिर्फ उसी को देखती है जिसे देखकर सुकून मिले अच्छा प्रीक लेगाते है कल उफिस में राप यह झालो ओ मैडम कि यहां पर आईये यहां पर एविंग में बी-टू फ्लैट कहां पर है वो मेरा फ्लैट है ओ ज़रा दो मेरिट रुकिये है सर हम जिस लड़की की तलाश करें थे वह यही लड़की है रशने तुमारे यह नाम है मैं ही रशना हूँ बात के है सर्थ एक घंटे पहले तुमारे फोन पर फोन किया था उठाया गयों अच्छा वो आपका कॉल था मेरा फोन क्यों नहीं उठाया मैं, मैं सिनिमा हॉल में थी सिनिमा अभी तुमको इसने ड्रॉप किया, कौन था वो सर हुआ क्या है, आप यह सब मुज़ से क्यों पूछ रहे हैं मैंने पूछा कौन है वो मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है सौरी मैं जवाब नहीं दूँगे आखिर ये सब क्या चल रहा है गाड़ी में बैठो पुलिस स्टेशन में समझाता हूँ लेकिन सर मैं आप लोगों के साथ क्यों आऊ आप रॉंग एड्रेस पर आएं प्लीज चेक कीजिए हम रॉंग अड्रेस पर आएं यह तुम्हारा ही नंबर है ना हाँ मेरा है चुप चाब गाड़ी में बैठो तमाशा करने की ज़रुवत नहीं है वरना लोग अपने फोन पर वीडियो बनाकर इंटरनेट पर डाल देंगे वो चलेगा तुम्हें बाकी बातें पुलिस स्टेशन में बैठके करेंगे बैठाओ चलेए चलेए गाड़ी में बठाएए ने चल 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 अंदर बैठ चल सर श्याणी ने बाठ चाइल बैठ सर सर आपको कोई गलत फैमी होई है सर सर प्लीज मगे जाने दीचे सर सर प्लीज आप ऐसे क्यों करें सर प्लीज आप ऐसे क्यों करें यह वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है एक यूनिट भेजो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगडा हुआ था सर जगडा कैसा जगडा हम रोज लड़ते थे क्या क्या तुम्हारा पती दारूपी कर तुमको मारता पीटता और गाली देता था अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं था सर तो फिर कल रात को जब वो ऑफिस से घर लोटे और डिनर के लिए बैठे तो मैंने कहा कि अब मैं जॉब के लिए वो बहुत हुस्से में थे फिर मैंने खुद को बेडरूम में बंद कर लिया जॉब कैसी जॉब कहां अपलाई किया था मैंने अभी तक कुछ प्लैन नहीं किया था सर अपलाई करने की बात कही थी और इसी बीच इसी इसी इस सब हो गया खुद को समभा लिए हम आपके आपने अंदर बुलाया है चल जल भी चल अंदर ही है ना अंदर ही है सर अवो फाइल्स लेकर आप आराम से पीजिए सर ये रचना है एंटरी गेट पर इसी के साइन थे आखिर ये सब क्या चल रहा है सर मुझे हां किसली लाया गया है सर सुनदर से मिलने आज छोकरे आई थी देखी मेरी बात के बोरा मतमानिये क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था अगर था तो बताईए आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं सर इस लड़की को पहले कभी देखा है जानती है इसे जान से देखे बताईए नहीं सर ये लड़की तो बहर को आपके घर पर गई थी और हम नहीं जानते क्यों कौन हो तो और क्यों गई थी मेरे घर पर ये कौन है सर आखेर ये सब क्या चल रहा है देखे मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा आपका मतलब है कि उनका इस लड़की के साथ अफ़ेर है देखे रोईये मत अब ठीक है सर, प्रभाकर इसे अंदर बठाओ, आईए, आओ चलो, खुद को समालिये, अंदर आओ, नहीं उदर नहीं, यहां बैटो, प्रभाकर, सर, कौन है यह, वो सुंदर केस की सस्पेक्ट है सर, ओ, सर, क्या कर रहे हो तुम, केस की फाइल ते यार कर दा था, अभी छोड़े इसको, मेरे स्था था, लेकिन सर, सर, आप लोगों को जरूर कोई गलत पैमी हुई है, मैं जो पूछू, उसका सही सही जवाब दो, सुंदर क्यां क्यों गई थी? कौन सुंदर, सर? प्रभाकर, रेजिस्टर दो, यह नाम और फोन नंबर तुम्हारा ही है न? जी, जी हाँ, सर. दोपहर साठे गारा बज़े तुम वहां क्यों गई थी? सर, सर, मैं वहां ज़रूर गई थी, लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूं, सर. आप इसे मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हमसे ही सवाल पूछ रही हो. ज़्यादा भूली मत बरो, सर फोटो देना. देखो, आज शाम को जब हम उसके फ्लाट पर पहुंचे तो वो इस हालत में था. अब बताओ, क्यों मारा तुमने इसे? सर, मैंने उसे नहीं मारा. मैं उसके घर गई थी, मैंने डोर बल बजाई. जवाब ना मिलने पर मैं वहां से वापस आगी, that's it. अगर तुमने उसे नहीं मारा, तो फिर किसने मारा? सर, मुझे नहीं पता किसने मारा. यही तो हम भी जाना चाहते हैं, किसने मारा उसे? सर, सर, मेरी बाग का यकिन कीजिए. मेरा इस केसे कोई लेना देने नहीं है, सर. तुम वहां गई क्यों? असल में सर मैं एक reporter हूँ और Times of India के लिए internship कर रही हूँ अपने job के लिए मैं एक story लिख रही हूँ उसी story के सलसले में मैं सुन्दर से मिलने गई थी कैसी story और सुन्दर के साथ उसका क्या संबग अब क्या बताओ सर बताओ सर आरके पुरम flower पर मैं एक article लिख रही हूँ वो उस flower पर divider blocks रखे हुए सर ट्राफिक jam से बचने के लिए लोग उन divider blocks को खिसका कर वहाँ से U-turn ले लेते हैं और चब वो चले जाते हैं तो वो blocks वैसे की वैसे ही पढ़े रह जाते जो कि opposite direction से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरना थे इन सब से सुंदर की मौत का क्या लेना देना इन divider blocks को हटा कर U-turn लेने वाले लोगों को खोज कर मैं बस उनका interview लेना चाहती थी सुंदर ने divider blocks खिसकाए थे इसने तुम उसका interview लेने गई थी यही ना सुंदर नहीं वो divider blocks खिसकाए थे यह तुम्हें कैसे पता उस फ्लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है जो लोग वो divider blocks खिसका कर U-turn लेते हैं वो उनकी गाडियों का नंबर नोड करता और मुझे दे देता है सुंदर का नंबर भी उसी ने दिया था ऐसी कहानी सिनाव जिस पर हमें यकीन हो सके हम छोटे बच्चे नहीं है जो तुम्हारी बचकानी कहानियों से पहल जाएंगे यह बचकानी नहीं है सर बचकानी नहीं तो और क्या है सिविक सेंस, ट्राफिक रूज, क्या यह सिब इंपॉर्टन नहीं है सर ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए मैं बस उनका इंटिवियो लेना चाहती थी हलो सर उसे केस की पूछता चल रही है मैं जानता हूँ आप पर पॉलिटिकल प्रेशर है बड़ कारवाई के लिए हमें थोड़ो और समय चाहिए पेडिया सवाल पूछ रही है, तुम समझ रहे हो जी सर, मैं समझ रहा हूँ और कितना समय चाहिए बस कल सुभे तक कर समय दीजे हाँ ठीक है, ले लो पर इस मुसिबत से पीछा चुडाओ हम कुछ करते है ताइक, मेरे साथ हाँ यस सर, प्लीज काशी, काड़ी बाहर निकालो काड़ी निकालो, कुमार मेरा बैग लेक लेक हो लाए सर, ताइक, जी सर, काफी देर हो गई है और बारिश में रुख नहीं रही है इसलिए उस रणकी को फॉरण रिमांड होम भीज़ दो पोस्मॉटम रिपोर्ट आजए तो फिर आगे पूछताज करेंगे रिमांड होम क्यों सर, उसको खर भीज़ देते हैं अगर कोई और केस होता तो भीज़ देते हैं लेकिन मरने वाला सुन्दर एक पॉलेटेशन का सीय था और वो ही उसके सारे अकाउंट्स भी देख रहा था इसलिए हर कोई हमार उपर ढंडा करना है प्रभाकर, एक काम करो तो ज़रा उस बिल्डिंग के CCTV फोटेज क्लोजली चेक कर लो और सुन्दर के कॉल डीटा भी निकाल लो और हाँ, मुझे सब मॉनिंग में रेडी चाहिए ये मेरे घरबालों ने मुझे अलग परिशान कर रहा है बार बार फोन को कर रहे हो एक बार कहा ना कि मैं आ रहा हूँ यहाँ खाली नहीं बेठा वहाँ है मैं तो यहाँ खाली बेठा हो ना मुझे भी साथ में लेलो सर अहां आठीक है, आ रहा हो, आ रहा है आउप नायक सर उस लड़की के बयान पर तुम्हारी क्या राय है मुझे लग रहा है कि वो सच के रिये सर जब वो सुंदर के खर पहुँची, उसी वक्त उसकी मौत हुई यह भी तो हो सकता है कि यह इतिफाक हो यह इतिफाक है या नहीं यही तो खुजना है पर जो भी हो, यह केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए यस, मिनिस्टर ने मुझे डायक्ट ओर्डर्स दिये है ठीक, उसे रिमान होमें शिफ्ट करो, सुबह बिलते है सुनो कमला, जी सर रिमान होम में फोन करो और कहो कि पेपर तेयार करें यह राग को वह रहेंगी सर, मुझे रिमान होम क्यों भेज़रे है सर, प्लीज मुझे जाने दीजे कमला, आप जाईए सर, इस वक्त तो बहुत देर हो गई है सर और बहुत तेज बारिश भी हो रही है हाँ, मैं जानता हूँ, पर कुछ नहीं कर सकता जैसा कहें कीजी ठीक है सर सर, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं सर, मेरी बात का यकीन कीजिए बैठी अभी भी इन्वेस्टिकेशन बाकी और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते अगर मुझे उसे मारना ही होता सर तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रेजिस्टर में क्यों लिख्या आती सर देखे, सुबूतों के आधार पर शक आप पर ही जाता है अच्छा होगा कि आपको ओपरेट करें सर, जरूर कोई गलत फैमी हुए सर सर, मेरे पास सर्फ सुन्दर का ही नहीं दस और लोगों के अड्रेसिस भी लिखे है मैं कुछ समझा नहीं हूँ रुकिये, मैं आपको दिखाती हूँ ये देखे, उन सारे लोगों के अड्रेसिस जिन्होंने यू टर्न लिया था ये सारे नंबर मुझे उसी बॉने भिकारी ने दिये थे अगर मुझे मार नहीं होता तो मैं उन दसों का फून करती, सर्फ सुन्दर को ही क्यों मारती कम से कम आप तो समझे सर मैं सच कह रही हूँ, मैंने सुन्दर को नहीं मारा है वेट वेट वेट, थोड़ा कन्फ्यूजन है उस फ्लाइवर पर एक भिकारी भी था, वो कौन है? और वो तुम्हें नमबर क्यों देता है? मैं जब भी वहाँ से जाती हूँ, वो वहीं पर होता है वहाँ से यूटन लेने वालों के गाड़ी नमबर नोट करने के मैं उसे हर बार सौर पे देती हूं, सर्फ बस इतनी सी ही बात है तो इसका मतलब ये सारे नमबर तुम्हें उसे नहीं दिये? जी सर्फ तुमने सब का इंटर्विय लिया? नहीं सर्, सबसे पहले मैं सुन्दर के पास ही गई थी सुन्दर से पहले किसी राजेश नाम के आदमी का एड्रस लास्ट मंट की डेट पर लिखा हुआ है आप में, वाई सुन्दर? राजेश का इंटर्विय क्यों नहीं लिया? ये वाला बताई? असल में लास्ट मंट में मेरी मॉम मेरे पास रहने आई थी उसी भाग दोड़ के चकर में मैंने उसका इंटर्विय नहीं लिया बस इसलिए उस फ्लाइवर पर जो भिखारी है क्या उसे मिलवा सकती है? हाँ, बिलकुल सर, बिलकुल वो वही फ्लाइवर के किनारे भीक मांगता है सर ओके, आप यहीं रुकिए सर, आपने बुलाया मुझे? हाँ यह गाड़ियों की कुछ डिटेल्स है पता करो कि इनके खिलाफ कोई पुलिस कंप्लेइन है क्या ओके सर, दू इट पास्ट मैं देखता हूं सर, थाइक्स शक्ति, सुन्दर की पोस्ट मॉटम की डिटेल्स चाहिए, जल्दी से जल्दी मंगवा लो पड़ प्लीस मेक इट पॉरण पूरण फ्लाइवर जाओ, वह वहां तुम्हें किसी से मिलवाएगी, उसे फॉरण यहां लेकर आँ सर, बारिश बहुत तेज हो रही है, सर ने जैसा बोला था वैसे रिमांड हूम ले जाते न उसे प्रभाकर, जानते उने रिमांड हूमे क्या होता है, बिचारी परिशान है, लेट्स हेल्प आप, टाइम नहीं है, जल्दी करो ओके सर, नारायना, चलो गाड़े निकालो, जलो बैटो, जलो बैटो AP05EA2162, तेखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस दो रेजिस्टर्ण है मुझे पता है कि आपको ओफिशल रिपोर्ट लिखने में टाइम लगेगा, पर कितना डॉक्टर? डॉक्टर के आज रिपोर्ट मिल पाएगी? टैंकियो सर, हाँ, कहा है वो? वो, वहाँ है सर, काशी, जाओ देखो जरा यहाँ तो कोई नहीं है सर, यहाँ तो कोई नहीं है, तुमने कहा था यहीं मिलेगा तो रोज मुझे यहीं मिलता था सर उसको टैब बुक पीच चेक करता हूँ शायद रचना के बारे में कुछ पता चाह सके हलो? सर, हम लोग यहाँ पहुँच गए? यहाँ पर कोई भी नहीं है, यह लड़की छूट बोल रही है आसपास अच्छे तरह चेक करो, वो वहीं कहीं होगा ओके सर अविता काम पुना निवा, यल्दी बेजो सर, पूरा हम आओ, वो आजा के बैठो कमला, क्या हुआ? सर, वो मिला हुआ? मिल गया सर, यह देखे, यही वो आदमी है जिसने इसकी हेल्प किये थी रशना, इसे ने तुम्हे नमबर दिये थे? जी सर प्रभाकर, इसको इंटरेगेशन रू में ले जाओ, रशना, तुम इसके साथ जाओ बताईए क्या बता चला सर, मेरी डूटी डॉक्टर से बात हुई, उसने बताया कि सुन्दर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है, और नहीं किसी चोटके और उसकी मौत कितने बज़े होई थी? उनके हिसाब से सुन्दर की मौत का टाइम आधी राप के दो बज़े का है, पर वो भी कंफर्म नहीं है टू एम, ओके शक्ती, यू में को, थांक यू, ओके सर, शक्ती एक काफी पे ला दो, लाता हो सर, सर, हमने बिल्डिंग के सीसी टीवी कैमरा की फुटेज को अच्छे से चेक किया, और सुन्दर की भीवी के घर से निकलने के बाद, सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई इसका मतलब सुन्दर की मौत और रचना के वहां पहुँचने के बीच तकरीबन दस घंडे का फर्क है, हाँ, करेक्ट सर, क्या लगता है कोई, कनेक्शन्स, सर मैं भी वही सोच रहा था, सुन्दर और रचना के बीच कोई कनेक्शन होने का, ना तो हमें कोई सबूत मिला है और ना ही इन दोनों के बीच के हिस्टरी का कोई नामो निशान मिला है, मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है, वो बेकसूर है, कैसी फाल तू कहानी है सर, एक आदमी वहां से यूटन लेता है, और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है, और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है, ये यंग्स्टर्स आजकल हमें बेवकूफ समझने लगे हैं, सर, हाँ, आजो, जिन गाड़ियों के नमबर्स आपने मुझे दिये थे, मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये हैं, सर, प्रभाकर, ये च्रेक करो, इसी ने तुमें दस गाड़ियों के नमबर दिये थे, तुमने ये नमबर किसी और को दिये, नहीं, सर, तो इन सारे नमबरों का अड्रस तुम्हें देने वाला है कौन, सर, सर, मेरा एक फ्रेंड है जो आइटियों में काम करता है, मैं उसे गाड़ी के नमबर देती हूँ और वो मुझे अड्रस निकाल के देता है, बस इतना ही, सर, आप क्या होगें, सर, तुम्हारी इन अड्रस और नमबर के अलावा मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती, प्लीज बरीफ मी, सर, तुम्हारी डाइरी के डेट्स, पुलिस रिपोर्ट्स की डेट्स, उनकी सियुसाइट करनी की डेट्स, सबके सब एक ही है, हाओ डू यू एक्स्प्लें दिस, तुम्हारी नहीं बोल रहा है, सर, शायद गुंगा है, मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी इन्फरमेशन मिलेगी, अब क्या करें, सर, उसके लावा और कोई सुरग नहीं है, सर, उसकी पॉकेट से ये नोट पैड मिला है, जिस पर कुछ गाड़ियों के नमबर लिखे हैं, ये न टायरी में डेट लिखती, हाँ, हाँ, सर, कौन सी डेट लिखती, हाँ, अज के डेट लिखती, दमश्ट, बन देना, इस गाड़ी का अडरस निका लो, जितनी जल्दी हो सके मुझे बताओ, और मेक इट फस, हो जायका सर, रुभाकर, शक्तिक, सर, जार खोलना, ये शर, ए फिर इसे कोशिश करते हैं, इसका मुग खुलवाना बहुत ज़रूरी है, पताएगा, नमर किसका है, चलो, शक्ती, जओ उसे अनिल करो, चंबडी उदेर दे इसकी, रभागर, ये सर, ट्राफिक कंट्रोल रूम जाओ, और सीसी टीवी फुटेज में देखो कि फ्लाइवर प सर, जिस आदमी का पता आपने मांगा था, वो पीछी की विल्डीवें ही रहता है, गड़ी निकलो, ओके सर, तो भागर चला गया, हाँ सर, वो तो कपके चली गए, कुछ अजेंट हो तो मुझे पून कना, यहां पर मलिक कौन है? यहां पर मलिक को ने तुम से मिलने को कहा था उन्होंने मुझे कॉल तो किया था, कैसी जानकारी चाहिए अब? मलेक, बुझे वारकेपुरम फ्लाय ओवर है ना, बहां से इस गाड़ी ने यूटन मारा था, इसके बारे में पता करो ना? शोर सर, मैं चेक करके बताता हूँ, आप बैठिये थैंक्स धुद्क nut एये, Sir आ...फ्लाट नम्बर? 1504 सर यही है वो फ्लैट सर क्या कर रहे हैं बेल इस तरह बजाते हैं के नेम प्लेट तो देखो सॉरी सर, देखा नहीं काय काम है तुमसे क्या आपका इनाम शरत कुमार है कौन है, कौन गंडी बजा रहा है बच्चा सोर आथार उसे जगा दिया अकल घुटने में हैं क्या अब कौन चुपकर आगा उस बच्चे को नेचे तुमारी गाड़ी है TS-21 BC-2120 मैं तुम्हें क्यों बताओ, बात क्या है वो गाड़ी तुमारी है या नहीं हाँ मेरी है, तो क्या हुआ इस लड़की को कभी देखा कौन है ये लचना, तुमने इसे देखा कभी? नहीं सर् आरके पूरं फ्लाइवर पर तुमने योटन लिया था तो मुझे आरेस्ट करने आया इसने कंप्लेंट की, वारंट है क्या काही जाला, काही प्रॉब्लम है का अरे कुछ नहीं, आप जाओ अंदर जाके सोजाओ जाओ ना घर में और कॉन कॉन है? इससे तरोग क्या मतलब? कंप्लेंट है क्या? वारंट है क्या? हलो, मैं लॉयर हूँ, कोई आरा गरा नहीं कानून अच्छी तरह से जानता हूँ पेपर है तरे पास, जियो टीपर हलो, है, है, सुनाई नहीं देता क्या? अंदर का घुज़े जा रहा है हलो, सर्च वारंट है क्या? गोट में फसेगा तू? है, समझा इसको, इसको बोल की बाहर आए सुनाई नहीं देता क्या? तू जानता नहीं मैं कौन हूँ हलो, अरे बाहर निकाल वाह मेरी बीबी है I'm sorry हलो, हे, वाह क्या देख रहा है बाहर निकल वाह से कुछ भी नहीं मिला न, हाँ पुलिस टेशन आकर कंप्लेइन कर देना पर फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना हाँ हाँ, आता हूँ सुबह होते हैं आजाओंगा दरता नहीं हूँ तुझसे अब तुझे कोट में मालूम पड़ेगा मुझसे पंगा रेना तुझे बहुत भारी पड़ेगा अच्छा सुनो रमेश ये सार एक काम करो तुम सुबह तक यही रुको सार, यहाँ पे रुकना है क्यों, कोई प्रॉब्लम है? नहीं सार कुछ गडबड़ो तो फोन करना ओके सार चलो रचन ए उसे चुपकरा, सुना नहीं क्या है, मैरी है क्या? अगे बेट जो पुलिस की नौकरी क्या कर ली? इन सब के घुलाम बन गये, छे उस नमबर की गाड़ी ने वहाँ से योटन लिया था, सर फ्लायोर के कैमराज में साफ नजर आ रहा है पता नहीं, सर, उसके काले कोट को देखकर लगता तो है हाँ, उस डारी के सारे नमबर्स को भी चेक करना हम लोग चेक कर रहे हैं, सर, थोड़ा टाइम लगेगा ठीक है, वाट्सएप में? बिल्कुल, सर मलिक, चलो ये बाकी नमबर्स भी चेक करते हैं रचना, इसी लॉयर ने यू टन लिया था सिसी टीवी फुटेज में रिकॉर्ड हुआ है इसलिए उस बॉने ने इसकी गाड़ी का नमबर नोट किया दे अचीब बात है, यू टन का सुन्दर की टेथ और बाके सारे मौतों से कोई नो कोई कनेक्शन तो है रचना, कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो याद करने की कोशिश करो उसे हमें काफी मदद मिले सर मैंने आपको सब बता दिया है बाहर मते करना शरण सर, सर, उन सब के डीटेल मिले तुम है यह सर, मिल गए और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके आपको जो भी जंकारी चाहिए थी, इसमें आपको मिल जाएंगी ओके, तैंक यू, सर ऐसा नहीं है सर, मेरी बात तो सुनिये सर मैं तो मिनिस्टर साब के केस में ही बिजी था, तब तक ये हो गया हाँ सर, हालाद बहुत उल्जे हुएं सर मैं जानता हूँ कि जो लॉयर हमारी पुलिस जीप पर गिर कर मरा था, उसके यूनियन के लोग आपके पास पहुचे है सर, किसी भी तरह उन वकीलों के साथ प्रेस कॉन्फरेंस को टाल दीजे, प्लीज, मेरे लिए मैं इन्वेस्टिकेशन कर रहा हूँ सर उस लड़की को रिमांड हुम भेजने के लिए कहा था तुम्हारी बज़े से मुझे कमिशनर और प्रेस के सामने शर्मिंदा होना पड़ा सुन्दर की गाड़ियों के अलावा उसके पास दस और गाड़ियों का नमबर था इस केस की तह तक जाना होगा तुम्हारे इसाब से ये काम इसी लड़की का है सवाली निया सर सारी रात वो लड़की हमारे साथ थी उसका इस केस से कोई कनेक्शन निया सर वो बेकसूर है सर यह देखो सुन्दर की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट क्लियर सुिसाइड सर कुछ तो कड़ बढ़े सर इस केस को आगे बढ़ाने के लिए पोमिशन दीजे सर बेलकुल नहीं तुम अब कुछ मत करो सुन्दर का केस क्लोस करो बस और फिर दूसरे केस हमारे एरिया में तो हुए नहीं है भूल जाओ उसे अच्छा वो लड़की कहा है इंटेरोगेशन रूम में सर आओ रशना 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 हमने तुम्हारे आट्यो के फ्रेंड से पूछताज की थी डॉन्ट परी उसे कुछ नहीं होगा वो स्मॉटन रिपोर्ट आ गई है तुमने सही कहा था सुन्दर की मौत में तुम्हारा किसी भी तरह का इंवॉल्मेंट है ऐसा कोई सुबूत हमें अभी तक नहीं मिला है तुम जा सकती हो यूर फ्री टु गो नाव इन गाडियों के नंबर और पते किसी को भी मत बताना वरना तुम भास जाओगे तुम्हारी संदगी बरबाद हो जाएगी तुम्हारे ही भले के रिए कह रहा हूँ इन चीजों को यहीं छोड़ दो डियो अंडरस्टैंड नायक सर जाओ इसे घर छोड़ा हलो नमस्कार सर यस सर हाँ सर पोस्टमॉटम रिपोर्ट मिल गई है सर केस क्लोज कर रहे हैं हाँ अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीजे सर उसका अकाउंट बचा हुआ है ओके ओके सर थैंक्यू रचना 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 तुम्हारा घर आगया तुम बहुत थक गई होगी जाओ आराम करो सर आपको मुझ पर यकीन है ना आइ ट्रस्ट यू रचना मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा तुम्हारा थचना प्रस्ट प्रस्ट और इसकर जाओ सर फ्रस्ट रचना बहुत एकार और बहुत प्रस्ट प्रस्ट फ्रस्ट आपको नहीं दुम्हारा अगरी में आपको आपको। आप बुट जिए लगा हुआ हुआ है झाल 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 हाँ प्रभाकर तुम ट्राफिक कंट्रोल रूम कह थे वो CCTV की फुटेश तुम्हें मिल गई आचा वो कुमार से भीजवा दो सर आपको हम तिनों का गुड मॉलिंग सर वो संता ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉटम्स रिपोर्ट देखी वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी मेरा ये कहना है कि सारी रिपोर्ट सिवसाइड की ही है सर हम बस आपको प्राण जाने का कारण बता सकते हैं परंतु ये हत्या है ये आत्मा हत्या ये सिर्फ आप ही बता सकते हैं सर मैं इन केसिस में कोई कॉमन बाट ढून रहा हूँ जैसे कि मौत का वक्त या कोई हत्यार कोई ऐसा घाओ जो एक जैसा हो कुछ भी जो अलग हो या अजीब हो जी जितने केस मैंने हैंडल किया है न मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका? सर पोस्ट मार्टम तो ये लोग करते हैं मैं तो से बॉड़ी उठाता हूँ आप एसे जाना कैसाते हैं सर हाँ कुमार आओ सर प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई हैं थैंक्यू ओके सर हमें देर हो रही है हाँ आप जाहिए अगर जरूरत पड़ी तो मैं फोन करूँ आने के लिए शुक्रिया ओके थैंक्यू थैंक्यू हे रचना मैं तुम्हें ढून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो ना रचना ने ठीक हूँ बस थोड़ी थकान है कॉफी असल मैं एडिटर से हाँ समझ गया तुम्हें काम होगा मैं बाद में मिलता हूँ बाई अपने ध्यान रखना एक्सक्यूज मी सार आप बिजी हैं जी नहीं बताईए सार इस केस को हेंडल करते वक्त मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था बैठी सार मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सार ओ वाली कौन सा यह जी सार यह देखिए यूफोर अंब्रेला इस केस में यह निशान ही सबसे अजीब चीज देखी गई है सर नॉर्मली कोई भी मरते वक्त अंब्रेला कट नहीं बनाता है सर एकदम सिधा कट करता है पर यह सिधा नहीं है यह एक ओमन नहीं है क्या नहीं सर, फिर? सुसाइड करने वाले कन्फ्यूज होते हैं सर, वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि सीधा कट मारें कि टेडा कट मारें, अम्रेला कट का सवाली पैदा नहीं होता है, ये अबनॉर्मल है सर, इस केस में ब्लेड गुमा कर, कैसे समझाओं? यू जैसा? हाँ, ये ही तो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा था सर, अच्छा सर, लगता है अब समझ गे, अब मैं चलता हूं सर, ओके सर, थैंक्यू, थैंक्यू सर, ये महजे कि इतिफाक है, हमने अल्रेडी प्रिसमे स्टेट्मेंट दे दिया है, मुझे अब और कुछ नहीं कहना है, प्लीज, थैंक्यू, अब इस केस का पीछा छोड़ दो, तुम खामका टांगडा रहे हो, तुमारी वजह से, एक लॉयर का पुलिस जीपर गिरकर मरना, इस समय, नैशनल नेवल की ब्रेकिंग निउस बन गया है, सर, मैं तो उसे बचाने गया था, नायक्ट, किसी से ये मत कह देना, उसकी बीवी ने स्टेट्मेंट दिया है, कि लॉयर को उपर बहुत सारा लोन था, उसका घर, उसकी प्रॉपर्टी, सब कुछ जब्थ हो जाएगा, इसलिए ढर कर उससे बचने के लिए, बिल्डिंग से कूद कर उसने सुिसाइड कर लिया है, सर, अब यही बता उन्हें क्लियर करो, यस सर, नायव, रचना का फोन नंबर है ना तुमारे पास, है ना सर, अगर आपको बात करनी हो तो मैं, उससे फॉरण डिलीट कर दो, जाओ, आखिर इस यू शेप का रास क्या है, लोग मर क्यो रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा, इन सब की मौत हो चुकी, आखिर कौन मार रहा है इन्हें, उझे पता लगा नहीं होगा, भाया, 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 मुझे माफ करतीचे, मैं नहीं जानती थी कि ऐसा होगा, यह रख लीजे, ले लो, ना, अरे, हलो, हलो, मेरी आवाज आ रही है, हाँ आ रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं नहीं आ ऐसी कोई बात नहीं है, बस काम का प्रेशर ज्यादा है, देखो रचना, मुझसे कुछ भी छुपाना मत, क्या, कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो, तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना, नहीं नहीं आदित, तुम बिकार में इतना सोच रहे है, ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर, अज रात को डिनर पर चलेंगे, आदित, तो मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, हलो, हलो, ह फ्लावर पर दो और लोग उने यूटन ले लिया है, सर, हमें उन्हें बचाने होगा, प्रभाकर से को इन से बात करें, चलो, चल, ठोकाई करा हूँ तेरी, उनके साथ, अब क्या हुआ, सर, अब क्या हुआ, सर, आक्शली मैं आरके पुरम फ्लावर की तरफ से जा रही थी सर, तभी मैंने, आजित, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, अब चिरकूट एक ब्लॉक नहीं अट रहा है तुछ से, अरे भारी ये, मेरे साथ चिंप चला कर, आप यहां से यूटन नहीं ले सकते है, प्लीज गो स्ट्रेट, प्लीज, सिखामात, आपन इधर से यूटन लेंगे तो प्रॉब्लम आपको ही होगी, अरे कैसी प्रॉब्लम, अरे कैसी प्रॉब्लम, बात को समझे, यहां से यूटन लेना अलाउट नहीं है, फ्लीज, में आपको यह करने नहीं दूगी, ए, क्या मतलब, यह फ्लाय ओवर तेरे बाप का है, जो आमें जाने बैटरी है, यह धूप में खड़ी रहेंगी, तो काली पड़ जाएंगी, घर जा, आँदे, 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 अच्छा, फोटो हा, कीच, कीच, अपने वाप को दिखाना है, साधी करेगा तेरे साथ, अभी क्या मतलब, यह ले, पोज में ले, यह ले है, सार, उस फ्लावर पर से यूटल लेने वाले हर आदमी को एक प्लान के तहट मार दिया जाता है, सार, अगर वह यह मत बताओ, तुम जासूस हो यह CID, मैं तुम्हें पहले भी कह चुका हूँ, कि अगर इस केस से किसी भी तरह का तालुक रखोगी, तो जरूर भस होगी मैंने कुछ नहीं किया है, सार, मैं तो सर्फ आपकी हेल्प कर रही थी, सार, सार, उन लड़कों की जान बचा लिजे, प्लीज सार, सार, कुछ कीजे, सार, लेकिन उनकी जान बचा लिजे, हमें हमारा काम सिखाने की ज़रूद नहीं है, हम जाते हमारा काम क्या है, गिर नायक, सर, जाओ और अपनी दोस्त को समझाओ, सरा रचना, रचना, देखो प्लीज नाराज मत हो, इसमें तुम्हारी ही भलाई है आप लोग इतने लापरवा कैसे हो सकते हैं, सर, उन दोनों की जिन्दी की खत्रे में है उन्हें कुछ नहीं होगा रचना, भिलीव मी सर, कल आपके सामने उस वकील की मौत हो गई, सर, या भूल कैसे सकते हैं, आपने खुद देखा था देखो, मुझे अपने सीनियर की ओडरोस फॉलो करने पड़ते हैं, समझने की कोशिश करो तो आप अपने सीनियर की ओडरोस फॉलो करें, लेकिन अगर कल उन्हें कुछ हो गया, तो मैं चुप नहीं बैठोंगे चलो शरम नहीं आती, राज लेके अपनी जिन्दकी खराब करने के बजाए, उद को फाशी को नहीं लगा लेते, आप सबोड़ों यहापे अबे यह राजू, क्या हो गया रहे तेरको, अबे उटना, बिर से चड़ा लिए क्या, उटना कहां फस गया यार आपनलप्गजगज़ कि वी एाज बंड़गगज़ जटना श्यट सर ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है आपको कुछ समझ आया सर ये कौन सी जगे है सेफ तो है न इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है there is nothing to worry ये यहाँ सेफ है आज रात वो यहीं रहेंगे कुमार सर बेस्मेंट की लाइट सॉफ कर दो जाए उन्हें आराम से सोने दो नोबाइल लमी मचाइब बिश्यल्टरी लॉट्री तुबर रचनो, चाई पीलो नहीं सर, थैंक यू अधरक वाली है पीओ थैंक यू फो बिलीविंग इनने आप उन्हें अपनी निग्रानी में रखेंगे तो I'm sure उन्हें कुछ नहीं होगा इस मैं ड्यूटी रचनो, उस वकील के मरने के बाद मैं कोई चांस नहीं लेना चाहता सर, उस वकील के डेथ केस में कोई प्रॉग्रिस होई? उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है उस पर बहुत कर्स था और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिए सर, उस ब्रिज के यूटन का और इन सब लगों की मौद का कोई कनेक्शन हो सकता है, सर? इन्वेस्टिकेशन चल रही है, रचना सर, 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 कुछ गडबर है, सर ब्लीज अंदर चलेए क्या हो, रमेश? पकड़ो इसे लाइए, मुझे दे दीजे देखे, सर वो थोड़े दिर पहले अचानक खड़ा हुआ और तब से आगे, पीछे, आगे, पीछे घूमता ही जा रहा है मुझे डर लग रहा है, सर अब हम क्या करेंगे, सर? करने की कोई बात नहीं है, लाइट सॉन कर हाँ, हाँ, कर दे तो आँ, शक्ति को बला लो, हाँ, हाँ, सर ए, राजू, अरे, मान क्यो रहा है सर, आपने बुला है शक्ति, वो दोनों आपस में जगड रहे हैं जा उन्हें कंट्रोल करो क्या हुआ रे, कमीने, जिस ठाली में खाता है, उसी में छेट करता है माना जाता है मुझे, अरे, आखिर मैंने किया किया है राजू, ए, राजू सर, ये दोनों आपस में लड़ क्यों रहे है ना बोला था, तू टल लेने को ना बोला था क्या बोला था, ए, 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 कौने तू तेरी बाच प्रथा, जल्दी करो,ardon सर्विलेंस रूमे अओ नए हड़ूंगा, माड़ारूंगा, माड़ा लूगा माड़ारूंगा, माड़ारूंगा माड़ार किया करता है क्या कर रहे हो,अब तर दवासा क्यों लोगी कु अध़ू तो, मैं ट्राई किरती क्या हो गया सर ये लोग लड़के रहे हैं तुम यही रुको मैं देखता हूँ आप रुकिये सर मैं जा के देखता हूँ आई शो आ सर समभलना कुछ परबा कर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आँ मैं जा रहा हूँ सर यहां दर्वाजा नहीं खुल रहा है अठेज और दो एफ मतल revenir नही जल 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 अगर दर्वासा ने खुल रहा है तो दर्वासे को तोड़ दो चलो सब लो धाके लो बचाओ मुझे बचाओ अगर दर्वासा जाम हो गया हम लोग कोशिषके रेक फुल नहीं रहे है सार प्लीज सार बताओ मुझे सार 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 अगर सार दर्शना तुम यहीर को मैं आप यहार क्यों यहायो तर्व अब तो मरेगा तुम लोग कर क्या रहे हो तू देखेगी तू मरेगी मैं तुझे मार ड़ूगा ज़्स्मोव जलो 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 शक्ति गेट फोरो जल्दी जी सर सर यह तो लोके सर और इस्की चापी भी अलग है वारे पास टाइम नहीं जाएं ुझानिकीचिय है सालो सारथ तूम थेक तो हो ना सरो मुझे कूर्रहा है मुझे मारने कि द्मकी देरा है कौन खूर रा है चबाप दो रश्रा पठो़ रह तुमे सार पीछी दिंठीजोब सार सार नहीं कूर रहा है पुदे किस इख रबा कर तृंग तद्ये करो कुछ नी होगा तुम्हें वेभा कर चटियाओ पकड़ो इसे खीचो इसे कस के पकड़ो इसे तरे शारे चोड़ी तो फुरी शारा क्यों गणा है जो टॉच जो जो आघिए जो अ कि अहां कि वो लुटिया क्या कि तरह उखे में किती हैज शुरी चलेखे जऩी को अन्धर के लिए अधर टौ를 करो घूल अधर जलेंगेजनें तर्ट companionco發 अभघ्र चूबुजुछू जयो नो कि जुआ दॉर अचिर, कि जुआ यह मैं जुआ जुआ आगा उज़ू सर्फ चुर मचली सर्फ प्रोकुमार अपनी पगवास भंगराओ इस मेल प्रोकुमार को सुपेंगे नुआ से लिए सर्फ पर भाराजय में अब बागर उस तरफ.. ये सर मेरे बात बालेचे सर सर भाराजय में सर सर पर भागर सर एलो भॉप्ली यू उस के पाज में चले सर से अनल रे करें प्रेंच gauge झालॆ है से प्रेंच प्रंडर मेरे कोपनिUS से अनल रूब्हाने प्रूबश इंफ जाँ करोस्ला को लाति से मैं रिंग्ष पैंगंद पांडर कोचा में करें तरош घ्लिठक जाइए झाल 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 दन्या हो गया मैं इद का चांद हो गया हो तुम, तायम रिले गाय का गाईस, कॉन्यों नूद सकत गाईस, कॉर छै जा ठाड़िया हाईस छूह गूल गाईस, किलिएस, क्या रखे जञे हो गहां मैं है रजक सबीस आट्रेंड कॉल्स खिरins झाल फर कॉलिएस एदी क्या होगा तुम रो क्यों रही हो तुम रो क्यों रही हो सब ठीप हुजाएगा कि अधित्या किसलिए कई दिनों से मैंने तुम्हें परिशान किया पिछले एक हफते से लगता है तुम मुझे अपना नहीं समझती और इसलिए तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो नहीं बताना तो मत बता लेकिन इतना याद रखो कि बुरे वकपर हमेशा अपने ही काम आते हैं और जानती हो कितनी फिक्र हो रही थी तुम्हें कोई परिशान कर रहा है क्या कोई पीछे पड़ा हुआ है नहीं मैं ठीक हूँ मुझे कोई परिशान नहीं कर रहा सिर्थ थोड़ा बहुत काम का प्रेशर है ठीक है छोड़ो इन बातों तुम्हारे प्रेशर को कम करने के लिए मेरे पास एक तौफ़ा है भूल गई अरे तुमने आरके पुरां फ्लाइ ओवर पर हुए एक्सिडेंस के रिपोर्ट मांगी थी ना ये वही है तुम्हारी स्टोरी के लिए चलो अब तो मुस्कुरा दो जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें दे रहा हूँ अरे यार ये प्रीमा जी मुझे जब देखो काम शिप काती रहती है मुझे जाना होगा सॉरी यू टेक एर ओके है आप्रीमा जी प्रीमा जी पर यह वारा हूँ पास करो अब दूसरा कैमरा दिखाओ सब मरें लेज़ तुम्हारे सामने लड़ाई होती रही, तुम्हारे ही सामने गोली चली और वो मर गए सर दो दिन में तीन लोग मारे गए, वो भी पुलिस वालों के सामने कल ही मैंने तुम्हें वार्निंग दी थी ना, कि सीनिय के ओर्डर्स फॉल होंगे, फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी I'm sorry sir, कुछ तो गड़बड है, कोई तो ऐसी शक्ती है जो ये सब करवा रही Stop it night, जो तीन लोग मरें उनमें बस दो ही corrections है पहले हो तुम, दोसरी तुम्हारी फ्रेंड, रचना तुम लोग वहां क्या कर रहे थे, खड़े-खड़े तमाशा देख रहे थे अब तुम तीनों पर inquiry commission बैठेगा, समझेए किसी की गलादीन ही है sir, सारी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ Sir जाओ Yes sir एंक्वारी पूरी होने तक, यौर सुस्पेंड़ेड़ रितेश, हाँ मेरा नम रचना है, मैं Times of India में काम करती हूँ मुझे आपसे कुछ बात करनी है किस बारे मैं मैं आर्क्योपूरम फ्लावर पर होने वाले आक्सिडेंस पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ उस सिलसने में आपसे बात करनी है माया और मेरी लव मैरेज हुई थी जर्णा हमारी बेटी थी, वो फर्स्ट ड्रेड में थी मेरी वाइफ भी जॉब करती थी हमारी जिन्दिकी सुखोन से गुजर रही थी रोश शाम को घर लाटने के बाद मैं जर्णा के साथ गंटों केला करता थू यही लाइफ थी, सब अच्छा चल रहा था हमारी बेटी ही, हम सब की दुनिया थी फिर भोहाँ सब, सब कुछ खतम हो गया I'm sorry, sir उस दिन, जर्णा का बद्द्र था माया उसको शॉपिंग पे ले जाना चाहती थी जर्णा बहुत ज्यादा खुश थी वो नौ मार्च का दिन था सर, उस अक्सिजटन के बारे में कुछ बताएंगे आखर उस रात हुआ क्या था माया, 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 माया help, help, help जर्णा, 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 जर्णा जर्णा पुलिस ने राश ट्राइविंग केकर केस को बंद कर दिया मैं समाल कर ड्राइव किया करती थी मैं जानता हूँ लेकिन एक्सिडेंट की रात को एक कार उस फ्लाइओवर से गुजरी थी उसी कार ने एक्सिडेंट कर दिया ट्राफिक कैमरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी पर पुलिस ने कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं की एक रात में सिर्फ एक रात में पूरी फैमिली खो दी I'm really sorry sir मुझे आपको यह सब याद नहीं दिलाना चाहिए था कोई बात नहीं इसमें आपकी क्यों गलती नहीं हाई रचना पुलिस स्टेशन से मुझे पता चला I'm sorry मेरी वज़े से आपको यह सब झेलना पड़ रहा है नहीं कोई बात नहीं है वैसे केस तो चली रहा है सब ठीक हो जाएगा पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है डोंट फिल बैड यह सब तो होता रहता है कल रात वहां ऐसा क्या हुआ सर रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रग्स ले थी वो सकता है उसी कासर हो सर आज मैं रिटेश नाम के कादमी से मिली थी फ्लाइवर पर हुए आक्सिडेंट में उसने अपनी फैमिली खो दी यह फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहे एक मिनट यह देखे सर रिटेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट पे मारे गए थे सर वो यहाँ अकेला रहता है सर उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर आपको इन्वेस्टिकेशन करनी चाहिए लचना बस अब बहुत हो गया इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम कहना चाहती है सर यह मौते आपस में जुड़ी हैं आप भी जानते हैं सुन्दर की मौत वकील की मौत और उन दोनों बायक वालों की मौत में शक्खी सवीस सिर्फ और सिर्फ तुम पर जारिये पता है में इसमें शामिल नहीं हो सह ये मैं जानता हूँ, पर बाकी तो नहीं जानते न, तुम फंस चाओगी, सालों तक पुलिस टेशन और कोट के चकर काड़ोगी, फाइनली वो तुम्हें ही कातेल धराएंगे सर, उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है, वही मर रहा है, और आप कह रहा है कि मुझे चुप रहना चाहिए रचना, मैंने बहुत सी मौते देखी, बाद में कुछ नहीं होता, और तुम्हें भी यहीं मान कर चलना चाहिए हलो प्रभाकर कुछ सवानों के जवाब तुम्हारे लिए जानने बाँ हो सकते हैं अब मैंने ये केस छोड़ दिया है, तुम्हारी मदद नहीं करवाऊंगा क्लैस सब्सक्ता तुम्हारी मिढ ढागा हो कि अवाचे ज़ skaिए कर दिया वी फिललड़ ये अवाब धð कि राया बाँ झाल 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 यह यूटरन केस की पूरी फाइल है थांक यू प्रबागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहा है चलो तुम्हें तो यकिन यूटर्बागर स्वचचा यूटर्बागर प्रूटर्बागर यूटर्बागर पिखआगे पिर सेजी करना है कि एक पाफ़ दूसे हैं कि नुप पिर शेँ अरप पिर नुप दूसे सकता के एंग कि एक हम पिर यह राख और दोप मिए नहीं ुप्राए बंग कि एक बंग क्या हुआ बिटा इतनी रात को फोन क्या सब ठीक है ना हाँ मा सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला या अभी तब ठोन दी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा खाना खाया बस अब तेरी वराद मैं जीवर के खाऊंगी मा मुझे बहुत डर लग रहे पापा कैसे है यहीं बड़े कद ले लेके नाक में लुकर दी आ हधीक से बात करो न मा नहीं तो मैं फोन रख दोंगी प्लीज मापा ठीक है, मैं ठीक हु, तेरा टॉगी भी ठीक है, और कुछ पूछना है? मा मुझे बहुत डर लग रहा है अर्चो, कुछ गडबर है क्या? क्या हुआ बिटा? हलो, अर्चो बिटा, जवाब दे मा मुझे बहुत अकेला पन लग रहा है, इसलिए कॉल किया इसलिए तो कहती हूँ शादी कर ले शादी कर लेगी तो ना अकेली रहेगी न डर लगेगा पर तुझे मेरी बात सुननी कहा है कहा है तु इस वक मा आफिस में एक लड़का है जो अरे वाँ मैं कली आती हूँ उससे मिलने के लिए मा मा बस करो यह डालोग्स माणने बंद करो मैं फोन रखती हूं बाई आइए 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 आइआ आइए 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 जिल्ज़ी नकी पूह गुछिते गे दो दुछिते हैं खर्ड्री नकी यि एक्राइब खर्म्टों लिए तर्या है खर्या है खर्या़ पर्या है कि अमधे घ। तेट, धुट अुट रधा है! ए्लिध, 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 देडिए चाल इनुट, ए्लिध, ऺडिए दिए का प्रव में खिंग! झाल करना करना कर दो कर दो करी करी कर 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 बाए अ toi जहां को जyas को इनuly में उने अ, बाए घज अ पर्ण swing can कीsty झाल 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 अच्छे अब बुच्छे अपाँ अच्छे मजब बुचे अच्छे मेलवी कर दो हुआ जर्ना, खालो बिटा नए मम्मी, प्लीज, मुझे खाना नहीं खाना प्लीज, खालो, तल शाम से कुछ भी नहीं खाया है, लो खाले मुझे अपन नहीं से है मम्मी, मुझे औरन चाहिए बेटा, अब औरेंजिस कहां से लाँगी नहीं खाना है एक टुकड़ा खालो, बस नहीं मम्मी, प्लीज निरा बच्चा, ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, खालो मम्मी, मान जाओ ना, मुझे नहीं खाना है उफोज़द नहीं करते नहीं मा, प्लीज देखो जर्ना, नहीं खाओगी तो मम्मी गुस्सा हो जाएगी चुप चब खालो मा, मेरे लिए बरुन लाई हो ना हाँ हाँ, यहीं कहीं पर रखा होगा जब, जाकर ढून लो हाँ, जल्दी आना लोड कर खाना है और गिरना मत पोगे मा तो मेरी बेटी की मौद की वज़े तुम हो आज रात उस लाईवर के डिवाइडर ब्लॉक्स जिसने हटाए है वो तुम हो, मैंने तुम्हे देखा मैंने कुछ देखिया मैंने अपनी आँखोस देखा उस दिन तुम ब्लॉक्स हटा रही थी अपनी जनबासी में तुमने इतना भी ने सोचा कि किसकी जान को खत्रा हो सकता है तुमने ही मेरी जहर्णा का कतल किया है मैं तुम्हे नहीं जोड़ूगी तुमने मेरी बेटी को क्यो मारा नहीं, मैंने नहीं मारा तुम जूट मत बोलो हाँ, मैंने वो ब्लॉक्स हटाए थे यह जाने के लिए कि आखिर हो क्या रहा है लेकिन अक्सिदेंट के दिन वो डिवाटर ब्लॉक्स मैंने नहीं हटाए थे मैं सज़ कह रही हूँ, मैंने जिससे भी यह पूछो वो यही कहता है कि उसने ब्लॉक्स नहीं हटाए पर उस रात को मैं और जर्ना उस लाइवर पर आराम से जा रहे थी जर्ना, तुम्हें नीन तो नहीं आ रही ने बिटा ने मम्मी नहीं आ रही है तुमने ब्लॉक्स हटाए और हमारा एक्सिदेंट हो गया मैंने नहीं हटाए और उसके बाद, जब होश आया तो मैं अबिलिस में थी एक्सिदेंट के तुरंट बाद अगर इने लाया गया होता तो अच्छा होता काफी खून बह गया है इनके साथ एक बच्ची भी थी ना वैचारी बच्ची तो हादसे के वक्त ही मर गई अरे ये बहुत बुरा हुआ उसकी बड़ी को कोस्नोटम के लिए भीच दिया क्या हाँ भीच दिया ममी भाए ज़ने दो ज़ने दो ज़ना ममी अजा मेनी गड़िया सिर्फ पाट साल کی थी में राची ये भी नहीं जानधी थी कि महत क्या होती है और बता है उसे दिन उसका बंगे भी था वो दिन उसका आख्री दिन बंगे ममी क्या आप रो रही हो ममी है ममी को क्यों रोला रही हो नहीं नहीं आंटी ने कुछ नहीं किया मम्मी की आँखों में कुछ चला गया था इसलिए मम्मी आप मुझे कहानी सुनाओगे ना तुम जाकर बैट पर लेटो मैं अभी आती हूँ फिर तुम्हें कहानी सुनाओगी ठीक है मा गुर्णाइज जर्णा प्लीज जर्णाइज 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 जर्णा मेरी बात का यकीन करो एक दिन मैंने देखा के रोड ब्लॉक धाते हुए तो महले उन्हें चीट कर दिया था मैंने दुहारी मेटी को नहीं बारा साज कह रही हूँ चलो माल लिया ठीक है तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है अगर एक वीक के लिए हम इंवेस्टिगेट करते रहे आप सौरी यह रश्णा अलो आदेते देखो मैं मीटिंग में हूँ बाद में कॉल करता हूं समझने की कोशिश करो मैं मीटिंग में हूँ ओके तुम्हें एक मौका देती हूँ कल तक मुझे बता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है मैंने असे देखा है रचना वो मेरी हाथ की नस काटना चाहती थी बिलीव में बहुत हुआ रचना यह तुम्हारा वहम है मेरी मानों तो उसके बारे में सोचना बंद करो देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं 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 सर जिसने उस दिन ब्लॉक से टाय तो उसे ढूड़ना ही होगा चाहे कुछ भी हो जाएगा रचना समझने की कोशिश का अगर आप मेरी मदद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं मैं खुद अपनी मदद कर लूँगी तुमने कुछ खाया है तुमने कुछ खाया है रशना तुम कहव मै फ्रेश हो कर आतो हूँ कर दो कर दो अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो आप ये सब भी करते सा तुमारी डायरी में जो दस नाम थे उनके फोटोज और डीटेल्स मैंने चेक की इन सब में एक कॉमन बात है हर जगह एक यू शेप दिखाई देता है सुंदर, श्री निवासन और वो दोनों लड़के जो बेस्मेंट में मरे थी ज़र ये देखो और ये कोई इतिफाक नहीं है लशना तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है कुछ याद नहीं आ रहा सा सोचो याद करने की कोशिश करो किसी तरह का पैटर्न या उब्जेक्ट इन सब से मिलता हुआ कुछ मैंने ऐसे किसी चीज़ का ध्यान नहीं दिया सा ठीक है, चलो चलते मामी हाई मलिक, ओ हेलो सर आप यहाँ कोई जरूरी काम? हाँ, वो नौ मार्च को आरके पूरम फ्लाइववर पर एक एक एकसिडेंट हुआ था उसके फुटेज लिखनी है सर, यहाँ तो कुछ नहीं है आप उस मा बेटी वाले एकसिडेंट के बाद तो नहीं कर रहे है हाँ सर, बच्ची फ्लाइववर से रेलवे ट्राक पर गिरकर मर गई थी यह वही केस है सॉरी सर, तब तक उस फ्लाइववर पर कोई कैमरा नहीं था कैमरा नहीं था? ऐसा कैसे हो सकता? वहाँ पर कैमरे एकसिडेंट के बाद ही लगाए गए सर, वो एकसिडेंट डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाने की वज़ा से ही तो हुआ था जिसने वो क्या उसे ही ढूडना है मैडम, जब वहाँ कैमरा था ही नहीं तो खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर के शुरू और आखरे में कैमरा है ना? यस सर, वो हैं मुझे उनकी फुटेज दिखा ये ट्राफिक फुटेज 9th मार्च का है उस गाड़ी का नंबर क्या है? हम चेक कर लेंगे कि वो फ्लाइवर से गई या नहीं वही तो पता लगाना है सर अगर आप नंबर नहीं देंगे तो हम खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर पर जाने के बाद अगर कोई तुरंट लोटता है तो मतलब उसने यू टन लिया है, करेक्ट? येस सर, ऐसा होना पॉसिबल है सूपर फ्लाइवर पर चड़के वापस लोटने में कम से कम 10 से 12 मिनट का वक लगता है तो सबसे पहले लोटने वाले ने वो ब्लॉक्स जरूर हटाए होंगे, राइट? आपने बिलकुँ सही कहा फ्लाइवर की एंटिकी फुटिज से हम ब्लॉक्स हटाने वाले को देख सकते हैं मलिक, कैना सी था फुटिज? जी हाँ, मैं दिखाता हूँ सर, स्क्रीन के इस तरफ वो ट्राफिक है जो फ्लाइवर के उपर जा रहा है और इस तरफ फ्लाइवर से उतरने वाला ट्राफिक है पहला आदमी जिसने ब्लॉक को हटा कर यू टर्न लिया होगा वो स्क्रीन के दोनों तरफ दिखाई देगा बहुत अच्छे मलिक, सर, प्लीज फुटिज प्ले करो आप इसे ध्यान से देखेगा, अगर कोई शक हो तो बताईएगा सर, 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 वो रेड जाकेट थोड़ा सा रिवाइन करना पॉस, लोको मलिक देखकर तो वही लग रहा ऐसा इसने पूरा फ्लाइवर क्रोस नहीं किया बीच से ही यूटन लेकर लोटाया मलिक, उस गाड़ी का नंबर निकालो, मुझे इसकी सारी इंफर्मेशन चाहिए ओकी, सर, रचना, तुम गाड़ी में बैठो, मैं आप ही आए सर, इस बाइक के सामने का नंबर प्लेट नहीं है, देखे नंबर प्लेट गाड़ी के पीछे है, उसे जूम करो कर दो खो खोगो कर दो कर दोता है, नचनाओ, नचना कर दो तूम प्लेट नहीं है, प्लेट रचिए इन सब में एक common बात है मरने वाले को हर जगए U-shape दिखाई देता है तुमने हाली में कहीं U-sign देखा रचना, उस गाड़ी वाले का नंबर और अड्रेस मिला है क्या हुआ? सब ठीक है न? रचना, रुको, रचना रचना, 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 रचना रचना, रचना मामी बालू झाल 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 कर दो कर दो हलाओ हलो, उपल ढांव नहीं, मैं उसका भाई बुल रहा हूँ, कुण बुल रहा है , एक मिनट तुम्हे पाई का नंबर कहां से मिला, और तुम्हें इसे क्या बाद करना चाहती हो हलो यह तुम्हारे भाई का नंबर है हाँ दो साल पहले वो यूएश शिफ्ट हो गया पैंक्स के OTPC नंबर पर आते हैं इसलिए चेंज नहीं किया पर तुम्हें यह नंबर कैसे मिला और वैसे भी यह मेरे भाई की भाई के मैं तो रोज आरके पूरां फ्लाइओवर से ही जाता हूँ मलेक सब्सक्राइब आपको कुछ दिखाना है क्या है एनी प्रॉब्लम मेरे साथ आई रचना हर बात के हद होती है अखिर हुआ क्या है बताओ तो कह ओ तुम ने असे मार दिया तुमने ही उस हार के पूरां फ्लाइओवर से ब्लॉक सटा के यूटर लिया था वो बच्ची तुम्हारी बाजा से मर गए तुमने असे मार दिया अरे कौन सा एक्सिडेंट कौन सी बच्ची मुझे कुछ भी नहीं पता तुमने लाल जाकेट में अपने भाई की बाईक से फ्लाइओवर क्रॉस किया था मैंने ट्राफिक क्यामरा में देखा है वो तुम हो मैंने कभी सोचा नहीं दार देते हैं मैंने नहीं सोचा रचनाप मैं सालों से उस फ्लाइओवर से आता जाता हूँ लेकिन आज तक मैंने कोई डिवाइडर नहीं हटाया सर इस गाड़ी को ध्यान से देखिए हाँ इसने लाल जैकेट पहनी और कुछी देर बाद ऑपजिट लेन से लोटने वाली गाड़ी को देखिए देखा आपने डिवाइडर को हटाते वक्त तुमने मेरी शकल देखे क्या वहाँ पर नहीं देखा लेकिन तो फिर तुम कैसे कह सकती होगे मैं नहीं किया है वो रोज हजारों लोग गुजरते हैं वहाँ से उपर चड़ने वाली बाइक और उतरने वाली बाइक दोनों अलग है उस दिन भाइक की बाइक को सर्विसिंग के लिए देना था मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं गराज महीं जा पाया मैंने बाइक को पिक करने के लिए मेकानिक को फ्लाइओवर पर ही बुला लिया जब फ्लाइओवर के दूसरे साइट की फुटिज देखी तब मैंने नोटिस किया सर सेम वेहिकल, सेम कलर, सेम मॉडल, बस रिजिस्ट्रेशन नमबरा लगे अरे इंजिन में से बहुत आवाज आगी, अच्छे से चट करना, घर्चा वाटसप करना उसके बाद हमने बाइक की अदला बदली कर ली, मैंने उसकी बाइक ले ली और वो मेरे भाइक की बाइक लेकर वहाँ से निकल गया, बस इतना ही हुआ था तो तुमने डिवाइडर ब्लॉक्स नहीं हट आए थे ना क्यों हटाओंगा, मैं लाइफ में सीधा चलने वाला इंसान हो रचना, मैं यूटन नहीं लेता तुम्हें एक मोका देती हूँ, कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है सर, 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 वो लाल जाके ओ माइगाड, यह मैंने क्या क्या रचना, तुम सुन रही हो, अलो, अदेत्या, तुम कहा हो, मैं तो अपने घर पर हूँ, क्यू, एक मिनिट ज़रा होड करना, कुई आया है अदेत्या, अदेत्या, प्लीज मत खोलो, दर्वासा मत खोलो अदेत्या कौन है अदेत्या कौन कौन हो अदेत्या कौन है कौन है यह कौन है आटो आटो भाईया वे में लेवाट में चलो जल्दी जी मेडम हलो हलो रचना हलो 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 रचना मैंने जो अड्रेस दिया है वो गलत है उस लाल जैकेट वाले ने ब्लॉक्स नहीं हटा है सर मैं जानती हो कि ये आदमी वो नहीं है तुम्हें कैसे बता वो लाल जैकेट वाला मेरा दोस्त है हम दोने एकी ओफिस में काम करते है ओ माई गॉड सर मुझे आपकी मदद चाहिए रचना क्या हुआ बात क्या है सर आप मेरी बात पर यकीन ही करेंगे लेकिन लेकिन मेरे दोस्त की खत्र में सर वो उसे मार देगी सर आप मेरी मदद कीजिए सर तुम घबराओ मत मैं आप याद हूँ सर आप मीरें में आप यडिलो में अगे से लेकिन अगे बोदो रख वेच डिदेश? रहक कौन है अरे हमें लेफ्ट जाना है हलो कौन है घर में जवाब दो रशना रिटेश मेरे साथ है मैं वहीं आ रहा हूँ क्या आप मुझे बदाएंगे कि क्या हुआ है जिस दिन तुम्हारी वाइफ और बेटी का एक्सिडेंट हुआ था उस दिन किसी ने फ्लाइवर पर डिवाइडर खिसका दिये था आपके कहना है का क्या मतलब है सर क्योंकि जिस गाड़ी वाले ने ब्लॉक्स खिसकाए थे उसने वापस नहीं लगाए जिसकी वज़ा से तुम्हारी बीवी और बच्ची का एक्सिडेंट हुआ ऐसा हमारा मानना है रतेश हाँ हलो बोलो मलिक सर जिस गाड़ी ने यूटर्न लिया था हमें उसका नंबर मिल गया है हुखका भई यह रहा येस सर हंडेट परसंट उसका नाम और अड्रेस मुझे वाटसाइब करो येस सर पेस्टाइब प्राइब रिटेश मैंने तुम्हारी बीवियर बच्ची को कल रात अपने घर में देखा था मैं अपनी जर्णा की मौत का बदला लूँगी मैं किसी को नहीं जोड़ूगी मैंने इन लोगों को भी मारा मैं तुझे भी मार डालूगी अजएएएएएए सुझे पालूगी आथ़ियो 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 Ian हुँआ एकंच पाल शेडिव चीं हो आजकर मगने पाल्टो रश्णा चाखू लो चाखू लो चाखू लो रश्णा चाखू पालदी कौनो जाओ अजिळी डर्श्णा चाखू ज़े शाखू चाखू चाखू चाहू चल्डी टेशendre आधित, तुम ठीको। अधित, तुम ठीको। आधित, तुम ठीको। बस बस सांस लीते रहा। वो यही है र inadequता रजनाया। Select some. Hurry up, Rand треб, すब्से रूआ को से लुप Actually. अधित, तुम्हें कुछ नहीं हो listeners? पापार। नर्म चाहिए। यतेश जर्ना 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 मेरी बेटी तु कहां चली गए थी मैं किता परिशाद था नहीं गए थी या च्छड का चली गए थी मैं कहीं नहीं गए था बेटी मैं यहीं तुम्हारा इंतजार कर रहा था अब तुम आ गई हो मैं कहीं नहीं जाओंगा तुम्हारे बिरा नहीं रहे सिप्तब है ममी का है माया तुम लोट आई तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और उसकी जान क्यों बचाई माया तुम कैसी हो माया वो जर्णा की मौत का जिम्मेदार है, मैं उसे छोड़ूगी नहीं अना, अदेटी, यहां बैठा, रशना, तुम अदेटी को समालो, मैं अमिलोंस को फोन करता हूँ अदेटी, अदेटी मुझे बात करो, अदेटी मुझे बात करो माया, एक्सिडेंट वाले तिन, मैं, मैं घर लोट रहा था हैलो, हैपी बाथ्रे कुडिया आप कहा है, आप घर क्यों नहीं आए पापा बस रास्ते में हो बेटा, यहां पानी बहुत बरस रहा है, रापिक भी बहुत ज्यादा है पापा, आप मेरे लिए गिफ्ट ला रहो ना अरे ने, भू तो भूली गया, फोन ममी को तो दरा ममी, पापा कहा हो तुम मैं ज़गना का गिफ्ट मैं आफिस में भूल गया हूँ तुम बागी की शॉपिंग करो, मैं गिफ्ट लेके घर पाचता हूँ, ठीक है? ठीक है, घर जल्दी आना I'm sorry Maya, मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरी गलतिकी मज़े से मेरा पुरा परिवार महरा जाएगा अराम से अराम से Oh my God Adita कहरी साथ हो वो भ्लोक्स खटाने वाला कोई और नीबल्कि रिदेशी था Sir Maya I'm really very sorry Maya बच्चो मुझे Maya Ma Maya तो रटो बच्छे Sir Sir तुमने मेरी जर्णा को मारा Maya मेरी सारे दुनिया मेरे सब से सब के सब मेरी जर्णा के साथ चड़े हुए थे तुमने सारे तो हो थी Maya तुम जर्णा के को लियो हुआ पिद्स यह जर्णा जर्णा पिद्स पिद्स प्लीज पापा को मत मारो I'm sorry पिद्स मैं तुम पुछ कुछ नहीं हुगी बेटा थुम तुम रो समत यजे, मैं बबूग्ट डाहसदुम्मध्ट कुछ कुछ नहीं करोंगी तुम्हें जसमें खुशी बेल। में पोट domin डाहसब करोंगी नतेशा। नतेश नितेश तो को कर dramatic नतेश, वेचि डौन एक भागा, नतेश mieć पी को लगा यह एको... माय! माय, माय"... माया प्याँ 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 प जर्णा जर्णा पकिटी नहीं है जर्णा जर्णा तुम्हें बहुत याद करती हैं। वो तो यह भी नहीं चाहते कि वो मर्चुकी है। डाडी कहा है डाडी कहा है कि रख लगाय रहती है। मैं पहाने बनाती रहती हूं हमें उसे क्या पता कि उसकी मौत की वज़े उसके डैरी ही है तुम इसी तर्थ के साथ सितर हो यही तुमारी सजा है माया मुझे छोड़ कर बच जाओ माया माया झाल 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 झाल